नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे daily current affairs में 6 अगस्त 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि exam CHSL, combined graduate level, NTPC, CPOSI, Delhi police, PET and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग अवेयरनेस के लिए भी यह हेल्प करेगी। तो आइए, now we have to discuss about national affairs. राष्ट्रीय मामलों में Bharat Biotech gets GMP certificate in Hungary. कहां पे मिला? Hungary में मिला GMP प्रमाण पत्र। Hungary क्या है? देश है, यूरोपियन कंट्री है। Its capital is Budapest, which is situated on the bank of Danube river, जो कि डैन्यूब नदी के किनारे बसा हुआ है। तो Bharat Biotech को Hungary में मिला GMP प्रमाण पत्र। तो वह Bharat Biotech की जो वैक्सीन है कोरोना में जो काम कर रही है वह है Covaxin, the COVID nineteen vaccine of Bharat Biotech International Limited, जिसे BBIL भी कहते हैं, has obtained Hungary's good manufacturing practices और GMP compliance certificate, यानी GMP प्रमाण पत्र प्राप्त हो गया है। This is the first EUDRA GDMP compliance certificate received by Bharat Biotech from European regulators, यानी यह यूरोपीय नियामकों में से Bharat Biotech द्वारा प्राप्त पहला अनुपालन प्रमाण पत्र है। This certificate has been received by Covaxin for its production quality and has been issued by the National Institute of Pharmacy and Nutrition Hungary. तो इस तरह से जो है Hungary ने इसे जारी किया है। तो इस तरह से देख सकते हैं कि Bharat Biotech said the GMP certificate is now listed in the EUDRA GMDPA, इसको कहेंगे यूड्रा GMDP, याद रखेंगे। तो डेटाबेस के में सूचीबद्ध है जो विनिर्माण प्राधिकरण के यूरोपीय समुदाय के रिकॉर्ड और अच्छे उत्पादन के प्रमाण पत्र का यह संग्रह होता है। तो यहां पर सीधे सीधे आपको याद रखना है कि कोवैक्सीन किस देश ने जारी किया प्रमाण पत्र, GMP, Hungary या इस तरह से देश दे देगा। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब बढ़ते हैं Taxation Laws Amendment Bill 2021 introduce in Lok Sabha. Lok Sabha में कराधान विधि संशोधन विधेयक 2021 पेश कर दिया गया है। The Taxation Laws Bill 2021 will introduce in कहा? Lok Sabha में। और the Income Tax Act 1961 will be change through the bill, यानी बिल के जरिए 1961 के इनकम टैक्स कानून में बदलाव किया जाएगा। The amendment bill aims to do away with retrospective tax.
यानी इसको कह सकते हैं पूर्व प्रभावी टैक्स को खत्म करना है इस संशोधन बिल का जो उद्देश्य है। तो during the tenure of the UPA government a provision for retrospective tax was made in the Income Tax Act 1961 by changing the Income Tax Act 1961, which was considered a major hindrance for foreign investment, जो कि कह सकते हैं कि बड़ी बाधा माना जा रहा था। तो after the passage of the amendment bill, companies like Vodafone and Cairn will get a big relief, यानी इन कंपनियों को, जो मल्टीनेशनल कंपनियां हैं, विदेशी कंपनियां हैं, इनको बहुत राहत मिलेगी इस अमेंडमेंट बिल से। तो इस तरह से इस कंपनियों पर 2012 के कानून के चलते बड़ी देनदारी थी। तो यही कारण है कि इसमें बदलाव करने के लिए अभी Lok Sabha में ले जाया गया है बिल को, फिर राज्यसभा में पारित होगा और उसके बाद अंतिम हस्ताक्षर राष्ट्रपति करेंगे। तो इस तरह से यह कानून बन जाएगा, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Adar Poonawalla Serum Institute will provide financial assistance to student going abroad in quarantine, यानी विदेश जाने वाले स्टूडेंट को Quarantine में आर्थिक मदद देगा अदार पूनावाला का सीरम इंस्टीट्यूट। ये एक तरह से देखा जाए बहुत ही अच्छा कार्य है जो हमारे देश से छात्र पढ़ने विदेशों में जाते हैं। तो हालांकि अभी विश्व के देशों में इस तरह का व्यवस्था की गई है कि शुरू में उनको होटल में रखा जा रहा है, Quarantine रखा जा रहा है, तो उसमें काफ़ी उनका खर्च हो जा रहा है। तो इस वजह से यह सीरम इंस्टीट्यूट ने यह कदम उठाया है पढ़ाई करने वाले छात्रों के लिए। तो पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने जो है कंपनी की जो Quarantine अवधि के लिए छात्रों को फाइनेंशियल हेल्प करेगा और इसके लिए उन्होंने बजट भी अलाउ कर दिया है। तो जो कि भारतीय 15 से 20 दिन तक Quarantine रहने का जो नियम है उसमें उनका पैसा ज़्यादा खर्च हो जाता है। तो इस बजट के अनुरूप 10 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद करने का सीरम इंस्टीट्यूट ने यह फैसला लिया है। यहाँ पर सीरम इंस्टीट्यूट के बारे में थोड़ा जान लीजिए। तो इसके अदार पूनावाला 2011 से ही सीईओ हैं। इसके संस्थापक साइरस पूनावाला, अभी कुछ दिन पहले इनके बारे में चर्चा किया था, 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स में। Britain becomes ASEAN's dialogue partner, यानी आसियान वार्ता साझेदार बना। आसियान का कौन? ब्रिटेन बन गया है। हालांकि ब्रिटेन यूरोपीय यूनियन से जब से अलग हुआ है, नए-नए प्रकार के संबंध बना रहा है, नए-नए देशों के साथ संबंध अपने स्थापित कर रहा है, बायलेटरल ट्रेड को मजबूत कर रहा है। तो Britain has agree to a new partnership with Association of South East Asian Nation, इसी को आसियान कहते हैं दोस्तों। यह 10 देशों का समूह है। 1967 में इसकी स्थापना हुई थी। The British government has said that granting Britain the status of a negotiating partner has now placed the country At the centre of the Indo Pacific. तो इस तरह से इस देश को हिंद प्रशांत के केंद्र में रखेगा और हिंद प्रशांत पर पूरी तरह से ये सब देश एक साथ आएंगे। और चाइना की जो वर्तमान हरकतें हैं, यही कारण है कि ब्रिटेन अब पूरी तरह से एक्टिव हो चुका है। तो दोस्तों, this is the first such agreement sign by ASEAN in the last 25 year, यानी पिछले 25 वर्षों में आसियान द्वारा किया गया इस तरह का यह पहला समझौता होगा। और आसियान का जो हेडक्वार्टर है इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता में है। हालांकि इंडोनेशिया की कैपिटल अब चेंज हो रही है, पलंकारिया में होगी, हालांकि अभी याद रखेंगे। और 1967 में थाईलैंड की राजधानी Bangkok, which is situated on the bank of Chao Phraya river, तो वहां पर की गई थी। और इसके अध्यक्ष हैं ली सिन लूंग और इसके महासचिव हैं लिम जैक होई। और इसमें 10 देशों का संगठन है। यह इंडोनेशिया, मलेशिया, आइए मानचित्र में थोड़ा सा देख लेते हैं। ये लाओस है, म्यांमार है, थाईलैंड है, सिंगापुर है, इंडोनेशिया है, ब्रुनेई है, फिलीपींस है, मलेशिया है, कंबोडिया है, वियतनाम है। दोस्तों यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आप लोगों के एग्जाम में बनते हैं। जैसे पूछ लेता आसियान का सदस्य क्या भारत है, तो भारत भी जो है डायलॉग पार्टनर, पार्टनर के रूप में ही है। और दोस्तों इसमें से पूछ लेता है कि आसियान देशों में कौन सा ऐसा देश है जो लैंड लॉक्ड है, यानी स्थल अवरुद्ध है, चारों ओर से स्थलों से घिरा हुआ है और सबकी देखिए समुद्र से सीमा मिल रही है। सिर्फ लाओस एक देश है जिसकी सीमा नहीं मिलती, जिसकी कैपिटल है वियनतेन। वियतनाम की हनोई है, फिलीपींस की मनीला है, ब्रुनेई की बंदर सेरी बेगवान है, कंबोडिया की नामपेन है, मलेशिया की कुआलालंपुर है, म्यांमार की न्यापिटाओ है, थाईलैंड की बैंकॉक है, सिंगापुर की सिंगापुर सिटी है और इंडोनेशिया की जकार्ता है। अगली जो होगी यहां पर होगी। और यहीं पर ग्रेट ब्रिटेन के बारे में देख लेते हैं। ग्रेट ब्रिटेन, देखिए ग्रेट ब्रिटेन को स्कॉटलैंड, वेल्स, यहां पर देख रहे हैं वेल्स एंड इंग्लैंड, लंदन, तो ये तीनों को जो है ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है। और जब आयरलैंड को भी, नॉर्थ आयरलैंड को भी मिला लिया जाता है तब उस समूह को यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है। और यहां पर देख रहे हैं ना इंग्लिश चैनल, यहीं पर बीच में ध्यान रखेंगे डोवर जल संधि है, which is separate to France and England. यही लंदन है, which is situated on the bank of Thames river, ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Hindi among top 5 languages spoken by Asian American, यानी हिंदी एशियाई अमेरिकियों द्वारा बोली जाने वाली सबसे बड़ी शीर्ष 5 भाषाएं हैं। यानी Hindi is the fifth largest language among citizen of Asian descent living in America, यानी अमेरिका में रहने वाले एशियाई मूल के नागरिकों में हिंदी पांचवी सबसे बड़ी भाषा है। तो इस तरह से इसकी जो जानकारी दे रहे हैं एशियन अमेरिकन एडवांसिंग जस्टिस संस्था के निदेशक हैं जॉन योंग ने सीनेट सदस्यों, गृह रक्षा विभाग और सरकारी मामलात समिति को दी है। तो इस तरह से उन्होंने बताया है कि यांग के अनुसार अमेरिका के दो तिहाई एशियाई अमेरिकी अप्रवासी हैं। तो वहां पर चीनी, तागालोग फिलीपींस की भाषा है, वियतनामी, कोरियन, हिंदी सबसे ज्यादा बोली जाने वाली लैंग्वेजेस हैं। और he pointed out the 52% of immigrants have a limited understanding of English, यानी बावन प्रतिशत अप्रवासियों की अंग्रेजी की समझ सीमित है। इसे कहा जाता है लिमिटेड इंग्लिश प्रोफिशिएंसी, यानी एल ई पी कहते हैं। तो चीनी अप्रवासियों में एल ई पी 66, फिलीपींस में 35, वियतनाम 72, कोरिया में चौंसठ प्रतिशत और भारतीयों में सबसे कम उनतीस प्रतिशत। यानी अगर इन द देखा जाए in the sense Indians are considered better than other Asian American in English, यानी इस लिहाज से भारतीयों की जो अंग्रेजी में बाकी एशियाई अमेरिकियों से बेहतर माना जाता है। वहीं इसमें म्यांमार के अप्रवासी जो रह रहे हैं एल ई पी दर 79% है, जो सबसे पीछे है, ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में। आज हम बात करेंगे dolphin conservation in Ganga river, यानी गंगा रिवर यानी गंगा नदी का डॉल्फिन संरक्षण, इसके लिए कब से ये शुरू किया गया योजना? तो गंगे डॉल्फिन जिसे सुइस भी कहा जाता है, यह राष्ट्रीय जलीय जीव, इसको नेशनल एक्वेटिक एनिमल 2009 में घोषित किया गया था। तो इस तरह से शेड्यूल फर्स्ट में इसको रखा गया है, यानी इसके साथ कोई अमानवीय व्यवहार किया जाता है तो उसके साथ कठोर कार्रवाई की जाएगी 1972 के वन्य संरक्षण अधिनियम के तहत। और दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया द्वारा 1997 से स्थानीय समुदायों के साथ सहयोग के आधार पर गंगा नदी डॉल्फिन के संरक्षण हेतु कार्यक्रम चलाया जा रहा है। तो इस तरह से बिहार के भागलपुर जिले में सुल्तानगंज के कहलगांव के मध्य गंगा नदी क्षेत्र में विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य की स्थापना की गई है और यह एशिया में डॉल्फिन का एकमात्र सुरक्षित स्थान है। और इसी तरह से 2013 में जलीय जीव डॉल्फिन को नॉन ह्यूमन पर्सन का भी दर्जा दिया गया और यह ऐसा करने वाला फोर्थ कंट्री है। और गंगा नदी का जो वैज्ञानिक नाम है, जंतु वैज्ञानिक नाम इसका जो है याद रखेंगे, scientific name is Platanista gangetica, one of the most important, ध्यान रखिएगा। और यह बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान में पाई जाती है जो गंगा नदी डॉल्फिन, सभी देशों के नदियों के जल। और दो प्रजातियां हैं, एक सिंधु डॉल्फिन भी होती है जो पाकिस्तान में पाई जाती है, सिंधु, तो ये ध्यान रखेंगे। और इस तरह से यह नेत्रहीन, इनके इनको दिखाई नहीं देता, नेत्रहीन जलीय जीव हैं। यह अपनी जो है सूंघने की शक्ति से, इसीलिए इसको सुइस भी बोला जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट स्कीम में। आज हम बात करेंगे सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम। यह 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी, 15-16 के बजट में इसकी घोषणा की गई थी और इसमें जो है sovereign gold bond demat paper प्रकार दोनों में उपलब्ध है और ये न्यूनतम 8 वर्षों के लिए होता है। इसमें सेवन फाइव फिक्स दर के साथ ब्याज का भार होता है। और दोस्तों इसमें ब्याज निदेशक के बैंक खाते में अर्ध सालाना जमा किया जाएगा और अंतिम ब्याज मूलधन के साथ परिपक्वता पर दिया जाता है। The interest will be credited to the investors bank account semi annually and the final interest will be payable on maturity along with the principal. Individual resident in India also यहाँ पर देख सकते हैं कि जो निवासित व्यक्ति हैं 1919 विदेशी मुद्रा अधिनियम के तहत, और इसी तरह से जो है व्यक्ति, ट्रस्ट, विश्वविद्यालय, धर्मार्थ संस्थाएं आदि भी यह बॉन्ड योजना का लाभ ले सकती हैं। अब बढ़ते हैं various national international personality news में। Ebrahim Raisi sworn as president of Iran, Iran के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिया है। कौन है? Radical former judicial chief Ebrahim Raisi जो है ईरान के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। तो इस तरह से वर्तमान परिस्थिति देखा जाए तो ईरान की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से तहस नहस हो चुकी है और हालांकि अमेरिका भी इसके पीछे लगातार पड़ा हुआ है। तो सर्वोच्च नेता आयतुल्लाह अली खामेनेई का इनको करीबी माना जाता है और यह हसन रूहानी की जगह ले रहे हैं। इससे पहले हसन रूहानी साहब थे, उनका दो कार्यकाल था। तो अभी जून में ही चुनाव हुआ था, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, 62% वोट मिले थे, उस पर काफी विवाद था। अब जाकर के उन्होंने जो है ज्वाइन किया। तो इस तरह से यहाँ पर थोड़ा सा ईरान को देख लेते हैं। यह स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से one of the most important site, और इसे आप लोग याद भी रखिएगा, इसे हार्मुज स्टेट कहते हैं। क्या कहेंगे? हार्मुज जल संधि। स्टेट का मतलब ही यह देखिए ना, स्टेट ऑफ हार्मुज लिखा हुआ है। तो they are separate to Iran and Oman and connect to Gulf of Oman and Persian Gulf. फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है, ईरान तथा ओमान को अलग करती है। दोस्तों ईरान में दस्ते कबीर और दस्ते लुत यहाँ पर पाए जाते हैं डेजर्ट। और यहाँ पर देख रहे हैं दस्ते कबीर लिखा हुआ है, दस्ते लुत, यह डेजर्ट पाया जाता है। यहाँ की सबसे ऊंची चोटी देमवंद है, एल्ब्रुज माउंटेन इसके नॉर्थ पे है, साउथ में जग्रोस माउंटेन है। यह कैस्पियन सी को भी टच करता है। विश्व की सबसे बड़ी लेक है कैस्पियन सागर, three lakh seventy one thousand square kilometre area में फैली हुई है कैस्पियन सी, जिसके लिए याद रखना आर ए के ई टी याद रखना या I T याद रखो। तो R for Russia, A for Azerbaijan, K for Kazakhstan, I for Iran और टी फॉर तुर्कमेनिस्तान। तो इस तरह से कैस्पियन सागर को ये पांच देश टच करते हैं, ये भी याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों बुक्स एंड अवार्ड्स में। राजीव गांधी Khel Ratna award renamed as Major Dhyanchand Khel Ratna award. Rajiv Gandhi जो खेल का सर्वोच्च अवार्ड हुआ करता था, अब राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से नहीं जाना जाएगा। अब उन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के नाम से जाना जाएगा। और ये तो हॉकी के जादूगर रहे हैं, इनका नाम तो जानते ही होंगे। इन्होंने लगातार तीन बार ओलंपिक में गोल्ड मेडल दिलवाया था। तो इस तरह से इस पुरस्कार का नाम पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पर 1991 में उनकी हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद यह पुरस्कार तब से दिया जा रहा था। यह खेल जगत का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार होता है। पहला जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड विश्वनाथन आनंद ग्रैंड मास्टर पहले खिलाड़ी थे जिन्हें यह मिला था। और इस बार 2020 में रोहित शर्मा, भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल, टेबल टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा, पैरालंपिक हाई जंप के खिलाड़ी मरियप्पन थंगवेलु को भी दिया जा चुका है। दोस्तों 2004 एंड 5 तक इसकी राशि 5 लाख हुआ करती थी, अब यह साढ़े सात लाख इसकी कर दी गई है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, West Bengal gets four Skoch award for best work, यानी पश्चिम बंगाल को चार स्कॉच अवार्ड मिले हैं। यहां पर देख सकते हैं ना, स्कॉच अवार्ड गोल्ड, प्लेटिनम, तो इस तरह से एक प्लेटिनम, एक गोल्ड और दो सिल्वर स्कॉच अवार्ड मिले हैं। और यहाँ पश्चिम बंगाल में जैसे शिल्प साथी, ई नथीकरण, ग्रामीण क्षेत्र में ऑनलाइन ट्रेड लाइसेंस, शहरी अंचल में ऑनलाइन नथीकरण क्षेत्र, ऑटो रिन्यूअल सर्टिफिकेट प्रदान, इन चारों क्षेत्रों में बेहतरीन काम करने के लिए देख रहे हैं ना दो सिल्वर यह दिया गया है। तो इस तरह से यह पॉइंट याद रखेंगे। ममता बनर्जी वहां की मुख्यमंत्री हैं, धनखड़ साहब वहां के गवर्नर हैं। अब बढ़ते हैं banking and finance related news में। HDFC bank new scheme, दुकानदार ओवरड्राफ्ट स्कीम, इसके जरिए जरूरतमंदों को छह महीने का बैंक स्टेटमेंट दिखाकर बैंक से पैसा ले सकते हैं रोजगार के लिए। क्योंकि वर्तमान समय में कोविड के कारण लोगों का रोजगार काफी परेशान हैं लोग, तो ऐसे में एचडीएफसी ने यह कदम उठाया है, यह योजना चलाई है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जिनको बड़ा नुकसान हो गया है और उनके लिए यह दुकानदार ओवरड्राफ्ट स्कीम, इसमें कम से कम पचास हजार, फिफ्टी थाउजेंड टू टेन लाख रुपए तक की मंजूरी दी जाएगी। और इसमें यह देखा जाएगा कम से कम वह तीन साल से चला रहा हो बिजनेस, उसी को यह दिया जाएगा। और छह साल से कम समय तक चल रही दुकानों को बैंक स्टेटमेंट के आधार पर सेवन पॉइंट फाइव लाख रुपए तक का ओवरड्राफ्ट दिया जाएगा और छह साल से अधिक वालों को टेन लाख रुपए तक दिया जाएगा। इसके लिए कोई सिक्योरिटी या गारंटी की जरूरत नहीं होगी। और एचडीएफसी बैंक के बारे में जान लीजिए तो इसके शशिधर जगदीशन इसके सीईओ हैं, हेडक्वार्टर मुंबई में है, 1994 में इसकी स्थापना हुई थी। स्पोर्ट न्यूज में हम बात करेंगे wrestler Ravi Kumar Dahiya wins second silver medal for India, यानी भारत के लिए दूसरा रजत पदक जीता है। यानी इस टोक्यो ओलंपिक में मीराबाई चानू के बाद यह दूसरे ऐसे व्यक्ति हो गए हैं जो रजत पदक जीता है। और ये ध्यान रखिएगा किस किग्रा वर्ग में, तो 57 किलो वर्ग में यह जो है, और फाइनल में हार गए। हालांकि जाउर युगेव ने इनको हरा दिया सेवन फोर से, और यह कुश्ती में भारत का दूसरा रजत पदक है। इससे पहले सुशील कुमार को भी मिल चुका है, 2012 के ओलंपिक के फाइनल में पहुंचे थे। तो इस तरह से टोक्यो खेलों में भारत ने अपना दूसरा रजत पदक हासिल कर लिया है। और इससे पहले मीराबाई चानू के बारे में बताया ही, 49 किग्रा वर्ग में उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था और टोक्यो ओलंपिक में दो हो गया। और अभिनव बिंद्रा अभी तक एकमात्र हैं जो व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं। इस तरह से बीजिंग ओलंपिक में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डेज में, महत्वपूर्ण दिवस में। आज दोस्तों हिरोशिमा दिवस है। आज ही के दिन अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर एटॉमिक अटैक किया था। और दोस्तों देखिए, याद करने का हिरोशिमा और नागासाकी, तो पहले एच आता है फिर एन आता है ना, तो सिक्स एंड नाइन इस तरह से याद हो जाएगा। तो इस तरह से on the morning of August 6, 1945, second world war में आप देख सकते हैं पूरी तरह से यह जापान के ऊपर अटैक किया, लाखों लोग इसमें मारे गए। और यह जो है धमाका, इसका जो कह सकते हैं कि इसका जो इसका इस बम का नाम था लिटिल बॉय, ये भी ध्यान रखिएगा। और इसमें यूरेनियम 235 50 किलोग्राम का था इसमें जो है। तो हिरोशिमा में जो पायलट ने परमाणु बम गिराया था उसका नाम इनागोला गे था और हवाई जहाज का नाम बी ट्वेंटी नाइन था। अब बढ़ते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में। मराठा साम्राज्य की बात कर रहे थे, अब हम बात करेंगे शिवाजी द्वितीय की, यानी कि राजा राम प्रथम की मृत्यु के बाद शिवाजी द्वितीय यानी आए। तो इनको छत्रपति शिवाजी भोसले द्वितीय सेकंड कहा जाता था। इनका जन्म 1696 में हुआ, जिंजी में हुआ था, चूंकि राजधानी हुआ करती थी राजा राम जी की। तो इस तरह से, और यह इनकी डेथ जो है 1726 में हुई, वो भी चेचक रोग से इनकी मृत्यु हुई थी, रायगढ़ फोर्ट में इनकी मृत्यु हुई थी। और दोस्तों इनके पिता का नाम छत्रपति राजा राम प्रथम था, माता का नाम ताराबाई। और यह जब जब छत्रपति राजा राम जी के बाद यानी 1700 में ही उनकी मृत्यु के बाद इनका राज्याभिषेक कराया गया, तो मात्र चार वर्ष के थे। सोचिए, मात्र चार वर्ष के थे राजा राम की मृत्यु के बाद। थोड़ा सा इसको कहानी के रूप में भी सुन लीजिए। तो मराठा साम्राज्य पूरी तरह से संकट के बादल छा गए थे। ऐसे में ताराबाई महिला होते हुए भी उन्होंने वो आगे आई और अपने चार वर्षीय पुत्र को मराठा साम्राज्य की कमान दे दी और उन्हें छत्रपति बना दिया। हालांकि वह संरक्षक थी। उस समय मुगल बादशाह औरंगजेब पूरी तरह से डोमिनेंट था, तो ये ऐसे में ताराबाई के लिए बहुत संघर्ष था, लेकिन फिर भी वह सात वर्षों तक संरक्षिका बनकर शिवाजी द्वितीय की मुगलों से, मुगलों को जो है कह सकते हैं कि उनसे लोहा लिया और उनके जो है उनको उनका जो है दांत खट्टे कर दिए। ताराबाई के नेतृत्व में मराठा सेना ने सिंहगढ़, पुरंदर, पेड़गांव इन सब गढ़ों को जीत लिया था और इस तरह से 1700 से लेकर 1707 तक ताराबाई मुगलों से मुकाबला करती रही, न किसी की हार हुई न किसी की जीत। लेकिन कहा जाता है कि मराठे हमेशा मुगलों से बीस रहे थे। तो इस तरह से औरंगजेब की मृत्यु के बाद बहादुर शाह प्रथम बास मुगल बादशाह बना और वह जैसे ही मुगल बादशाह बना साहूजी महाराज को कैद से मुक्त कर दिया। साहूजी महाराज को 17 साल से कैद कर रखा था। हालांकि साहूजी महाराज भी मराठा साम्राज्य के लिए छत्रपति बनने के लिए वह पूरी तरह से बेचैन थे और वह हकदार थे। शिवाजी द्वितीय को उन्होंने चुनौती दे दी। तो इस तरह से जो है, लेकिन ताराबाई नहीं चाहती थी कि साहूजी महाराज छत्रपति बने। तो इस तरह से रानी ताराबाई ने धनाजी जाधव के नेतृत्व में सेना की एक टुकड़ी भेज दी साहूजी महाराज के खिलाफ, लेकिन साहूजी महाराज ने धनाजी जाधव को अपनी ओर मिला लिया और उनको सेनापति बना दिया। और इस तरह से ताराबाई की एक न चली और साहूजी महाराज ने रानी ताराबाई और शिवाजी द्वितीय को गिरफ्तार कर लिया। तो इस तरह से शिवाजी द्वितीय 1710 से लेकर 1714 तक कोल्हापुर के राजा थे, लेकिन उनकी सौतेली मां राजबाई इनको राजा के पद से हटा दिया और उसी समय वह बीमार भी हो गए थे, चेचक से ग्रसित हो गए थे। 14 मार्च 1726 को शिवाजी द्वितीय की मृत्यु हो गई। तो इस तरह से आज हम लोग शिवाजी द्वितीय के बारे में पढ़े। कल इसके बाद नेक्स्ट जो आएंगे साहूजी महाराज जी के बारे में पढ़ेंगे। तो इस तरह से 1818 तक हम लोग मराठा साम्राज्य की चर्चा करेंगे, फिर दक्षिण भारत के इतिहास की भी चर्चा करेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं संदीप यादव, नीतू गौतम, सूरज उपाध्याय, मोनी गुप्ता, एकता, विनोद जायसवाल, सूरज मिश्रा, तोहफा शबा तशकीन, रोली सरोज, doctor V L Dewangan, Prateek Gandotra, Renu Bala, Jitendra Garasia, Triveni Baghel, Archi Tiwari, Muskan Haroon Sheikh, Pooja Sharma, Sai Teja Duggi, Renu Pandey, Avishkar, Swagatika Dalai, Naim Ansari, Swapnika Singh, Tej Pratap Singh, Ravi Patel, Mili, पृथ्वी। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिया है। अब बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न में, which vaccine has recently obtained Hungary's good manufacturing practices और GMP compliance certificate? Covishield, Covaxin, Sinovac या भारत वैक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the union government has renamed the Rajiv Gandhi Khel Ratna award after which former sport person? Major Dhyanchand, Kapil Dev, Milkha Singh या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the CEO of the Serum Institute of India? Dilip Shanghvi, Cyrus Poonawalla, Adar Poonawalla या Shiv Nadar. And next question है, where are the headquarter of ASEAN, Association of South East Asia Nation? Jakarta, New Delhi, Bangkok या सिंगापुर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the Asian American Advancing Justice, which is the fifth largest language among citizens of Asian descent living in America? तो यानी इसमें चीनी लैंग्वेज होगी कि हिंदी, अंग्रेजी या तागालोग। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which animal was declared as national aquatic animal in 2009? Baiji, gharial, Ganges dolphin, water turtle जिसे जल कछुआ कहते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has initiated the Dukandar overdraft scheme? Axis Bank, ICICI Bank, HDFC Bank या State Bank of India. And next question है, in which competition of Tokyo Olympics Ravi Kumar Dahiya has won the second silver medal for India? Boxing, wrestling, discus throw या weight lifting. And next question है, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? थर्ड अगस्त, फोर्थ अगस्त, फिफ्थ अगस्त या सिक्स्थ अगस्त को। एंड लास्ट क्वेश्चन है, under whose protection did Shivaji second become the Chhatrapati of Maratha empire? Shivaji द्वितीय किसके संरक्षण में मराठा साम्राज्य के छत्रपति बने? सोयराबाई, ताराबाई, राजबाई या जीजाबाई? तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का भी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।